हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। फ्रेंड्स, दक्षिण भारत बहुत सारे आकर्षक मंदिरों से सुसज्जित है। साथ ही इन मंदिरों की आकृति, इनकी बनावट कुछ इस प्रकार की है कि यहाँ प्रवेश करते ही एक अलग ही आनंद की अनुभूति होती है। इनमें से एक अनोखा मंदिर है तिरुपति बालाजी का। आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले में स्थित तिरुपति बालाजी मंदिर भारत के मुख्य तीर्थ स्थलों में से एक है। इसका वास्तविक नाम श्री वेंकटेश्वर मंदिर है, क्योंकि यहाँ पर भगवान वेंकटेश्वर विराजमान हैं, जो स्वयं भगवान विष्णु हैं। ये प्राचीन मंदिर तिरुपति पहाड़ की सातवीं चोटी, जिसे वेंकटचला के नाम से जाना जाता है, वहाँ पर स्थित है। ऐसा माना जाता है कि वेंकट पहाड़ी के स्वामित्व के कारण भगवान विष्णु को भगवान वेंकटेश्वर कहा गया है। फ्रेंड्स, तिरुपति बालाजी की शिल्पकला तो अद्भुत है ही, साथ ही इस मंदिर के विषय में कुछ ऐसे आश्चर्यजनक तथ्य और रहस्य हैं जिन्हें जानकर आप स्वयं ही भगवान वेंकटेश्वर के दर्शन के लिए इच्छुक हो जाएंगे। तो आइए जानते हैं उन रहस्यों के बारे में। फ्रेंड्स, जब आप मंदिर के गर्भगृह में प्रवेश करते हो तो आपको लगेगा कि भगवान श्री वेंकटेश्वर की प्रतिमा गर्भगृह के मध्य में स्थित है। आप वहां नतमस्तक होते हैं और भगवान का ध्यान करते हैं, परंतु जैसे ही गर्भगृह से बाहर आएंगे तो अचंभित रह जाएंगे, क्योंकि बाहर आकर ऐसा प्रतीत होता है कि भगवान की प्रतिमा दाहिने ओर स्थित है। रोचक ये है कि प्रतिमा को इस प्रकार स्थापित किया गया है कि मंदिर में आने वाले प्रत्येक भक्त का अनुभव समान ही रहे। अब ये केवल भ्रम है या कोई महिमा, इसका पता आज तक कोई नहीं लगा पाया है। फ्रेंड्स, माना जाता है कि भगवान के इस रूप में माँ लक्ष्मी भी समाहित है, इसी कारण स्त्री और पुरुष दोनों के वस्त्र पहनाने की यहाँ पर परंपरा है। फ्रेंड्स, मंदिर में बालाजी की बहुत आकर्षक प्रतिमा है। ये एक विशेष पत्थर से बनी हुई है, परंतु ये इतनी जीवंत है कि ऐसा प्रतीत होता है जैसा भगवान स्वयं ही विराजमान है। ऐसा देखा गया है कि बालाजी की प्रतिमा को पसीना भी आता है। प्रतिमा पर पसीनों की बूंदें देखी जा सकती हैं, इसलिए मंदिर में तापमान कम रखा जाता है। फ्रेंड्स, वेंकटेश्वर स्वामी मंदिर में 23 किलोमीटर दूर पर एक ऐसा गांव स्थित है जहां गांव वालों के अतिरिक्त कोई बाहरी व्यक्ति प्रवेश नहीं कर सकता है। यहाँ के लोग बहुत ही अनुशासित हैं और नियमों का पालन करते हुए जीवन व्यतीत करते हैं। मंदिर में अर्पित होने वाले पदार्थ जैसे कि पुष्प, फल, दूध, दही, दूध, मक्खन आदि इसी गांव से आता है। फ्रेंड्स, प्रत्येक गुरुवार को चंदन का लेप लगाने के पश्चात अद्भुत रहस्य देखा जाता है। भगवान बालाजी का श्रृंगार हटाकर स्नान कराकर चंदन का लेप लगाया जाता है और जब ये लेप हटाया जाता है तो बालाजी के हृदय में माँ लक्ष्मी जी की आकृति दिखाई देती है। फ्रेंड्स, श्री वेंकटेश्वर स्वामी के मंदिर में एक दिया सदैव जलता रहता है।
आश्चर्य की बात तो ये है कि इस दीपक में कभी भी तेल या घी नहीं डाला जाता है। यहाँ तक कि ये भी नहीं ज्ञात है कि इस दीपक को कब प्रज्वलित किया गया था। फ्रेंड्स, भगवान वेंकटेश्वर पर एक प्रकार का कपूर लगाया जाता है। इस कपूर के बारे में कहा जाता है कि ये किसी भी पत्थर पर लगाया जाता है तो पत्थर में कुछ समय में दरार पड़ जाती है, लेकिन भगवान बालाजी की प्रतिमा पर इस कपूर का इस प्रकार का कोई प्रभाव नहीं दिखता है। कहा जाता है कि भगवान वेंकटेश्वर के बाल असली हैं जो कभी उलझते नहीं हैं और हमेशा मुलायम रहते हैं। ये एक अचंभा है कि एक प्रतिमा पर लगे बाल असली कैसे हो सकते हैं। फ्रेंड्स, मंदिर के दाहिने ओर एक छड़ी रखी हुई रहती है। ये वो छड़ी है जिससे कभी बचपन में बालाजी की पिटाई की गई थी। पिटाई लगने से इस छड़ी से भगवान की थूड़ी में चोट लग गई थी। इस चोट पर चंदन का लेप लगाया गया था, इसी कारण उनकी थूड़ी में चंदन का लेप लगाया जाता है। फ्रेंड्स, भगवान वेंकटेश्वर की प्रतिमा पर कान लगाकर सुने तो समुद्र की लहरों की ध्वनि सुनाई देती है। ये कहा जाता है कि भगवान की प्रतिमा सदैव नम रहती है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको मिलती रहे। Thank you.